गर्मियों में ना बाहर निकलना सबसे बड़ा टास्क है, पर क्या करें, काम तो करना ही है, बाहर निकलना ही पड़ेगा। इसके लिए 52 हो, 40 हो या 36 हो, बाहर निकल कर काम तो करना ही है। तो इसके लिए हम लोग खुद ही कुछ ना कुछ प्रिकॉशन ले लेते हैं, जैसे सनस्क्रीन लगा लेते हैं, जैसे ही घर से निकलते हैं एकदम गोरा, और आने के बाद उसका उल्टा आप लोग तो महसूस कर ही सकते हैं। तो इसके लिए ना एक ऐसा रेमेडी लेकर आई हूँ जो जाने से पहले आप बनाकर रखिए और आने के बाद तुरंत लगा दीजिए और आपका स्किन एकदम गोरा और ग्लो करेंगे। इसके लिए रेमेडी रेडी करते हैं। उससे पहले मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जाकर सब्सक्राइब बटन क्लिक कर दीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करती हूँ। सबसे पहले एक खीरा लेंगे। पूरे साल में मार्केट में ये खीरा अवेलेबल रहते हैं। उसका बोथ साइड थोड़ा टुकड़ा करके उसको घिस लेंगे, क्योंकि उसमें थोड़ा सा सफ़ेद वाला जो निकलता है ये स्किन के लिए भी हानिकारक है और हेल्थ के लिए भी हानिकारक है। और उसके बाद पूरा छिलका खीरे का निकाल लेंगे। उसके बाद बीच में दो टुकड़ा करके एकदम पतला तीन चार पीस करना है, जैसे ट्रांसपेरेंट हो, आप जो वीडियो में दिखा रही हूँ उसी तरह से करना है और उसको साइड में रखना है। उसके बाद खीरे को चॉपर्स हो या मिक्सी जार में भी डाल सकते हैं, पर मिक्सी जार में डालने से पूरा पानी जैसा हो जाता है, तो मैंने चॉपर्स के हेल्प ग्रेट कर लेंगे। उसके बाद क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप, एक बॉल लेंगे, उसमें एक स्टेनर यानी छलनी रखेंगे। ध्यान रखिएगा, जो चाय बनाने के लिए छलनी यूज़ करते हैं वो यूज़ मत कीजिएगा, ये फ्रेश रखिएगा जो आप रेमेडी बनाने के लिए यूज़ करते हैं। और उसको थोड़ा थोड़ा डालकर उसका जूस निकाल लेंगे। आप अगर कुछ भी ना डालें, ऐसे ही खीरा लगाएंगे ना, आपका स्किन वैसे ही, आप अगर रात को लगाते हैं सुबह देखिएगा आपका स्किन इतना ग्लो करेंगे ना, आप लगाने के बाद ही यकीन करेंगे। उसके बाद चलते हैं थर्ड स्टेप की तरफ। उसके लिए आपको लेना है गुलाब जल। हर घर में अवेलेबल रहता है ये गुलाब जल। उसका चार से पाँच Spoon डालना है और एक बार Spoon से अच्छे से मिक्स कर लेना है। है ना इतना इजी। सिर्फ आपको खीरे का जूस लेना है और गुलाब जल। अगर आप चाहे तो ई विटामिन भी डाल सकते हैं, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। उसके बाद ये देखिए एक रोलर है, Ice Roller. ये इजीली आपको ऑनलाइन में मिल जाएंगे। मैंने मीशो से ऑर्डर की थी और दो पीस सिर्फ नाइन्टी टू रुपीज़ में मिला था। उसके बाद उसको खोल दिया, एक बार साफ फिल्टर के पानी से धो लीजिएगा। उसके बाद खीरे का जो जूस था उसको डाल दिया और उसके साथ ही डाल दिया था जो खीरे का ट्रांसपेरेंट वाला निकाल कर रखा था उसको डाल दिया और उसके बाद ढक्कन बंद कर दिया। बंद करने के बाद उसमें जूस पूरा भर दिया है। पर उसके बाद क्या करना है, जैसे ही आपको उसको उल्टा एक बार पलट देना है, क्योंकि जो खीरे का जो ट्रांसपेरेंट वाला हिस्सा डाला था ना, तब ऊपर आ जाएंगे। ऐसे ही डालकर उसको बंद कर दीजिए और पूरे रात हो या दिन हो आप उसको डीप फ्रीज में रख दीजिएगा। अगर आप जाने से पहले रखेंगे तो उसको सेट होने में तीन चार घंटा लगता है। उसके बाद देखिए, मैं जैसे ही नेक्स्ट डे बाहर से आई थी, मेरा हालत देखिए कितना पसीना पसीना, मतलब इतना उमस है। उसके बाद तुरंत ही आपको लगाना है, जैसे ही आप बाहर से आने के तुरंत ही फेस में ये Ice Roller लगाना है। एकदम सिंपल है, जैसे आप आइस लगाते हैं उसी तरह से लगाना है। और देखिए, जैसे आप अड़तालीस, बयालीस डिग्री में बाहर रहते हैं, उसके बाद आकर जैसे आप फ्रिज का पानी पी लेते हैं, आपको जैसा सुकून मिलता है ना, ये लगाने के बाद ऐसा ही है। पर फ़र्क यही है, आपको सुकून भी मिलेंगे और tanning का प्रॉब्लम भी नहीं होगा और साथ में स्किन भी ग्लो करेंगे, है ना। थ्री इन वन
एक रेमेडी। तो जल्दी जाइए, ये ऑर्डर कीजिए और ये बना कर रखिए। इस गर्मी में आपको कुछ और करने की ज़रूरत नहीं है। पर हाँ, आपको सनस्क्रीन बाहर जाने के टाइम लगाना ज़रूरी है, ये मत भूलिएगा। तो आपको कैसा लगा वीडियो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ऐसा ही मज़ेदार वीडियो के लिए like, share and subscribe. Thank you.